Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश से संबंधित अति महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, और ये जो प्रश्न है वो है मध्य प्रदेश विशेष से। तो हमारे सामने जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न ये है कि निम्न में से कौन सा जिला 1956 में मध्य प्रदेश में नहीं जोड़ा गया था। यहाँ पे आपको प्रश्न ध्यान से देखना है। 1956 में मध्य प्रदेश का एकीकरण होता है और उस समय निम्न जिलों में से कौन सा जिला जोड़ा नहीं गया था मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, पहला भोपाल, दूसरा है इंदौर, तीसरा ऑप्शन है ग्वालियर और चौथा ऑप्शन है नागपुर। तो इसका सही उत्तर है नागपुर। अब बात करें दूसरे प्रश्न के बारे में। मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो पहला ऑप्शन है पी कुंजीलाल दुबे, दूसरा है तेजलाल टेम्भारे, सी ऑप्शन है गुलशेर अहमद और डी ऑप्शन है श्रीनिवास तिवारी। तो इसका जो सही उत्तर है पहला पी कुंजीलाल दुबे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य प्रदेश की व्यापारिक राजधानी है? पहला है भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर। इसका सही उत्तर है option number B Indore. Indore जो है मध्य प्रदेश की व्यापारिक राजधानी है। अब अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं। निम्न में से कौन सा मध्य प्रदेश का एक जिला है? आपको बताना है कि निम्न में से कौन एक मध्य प्रदेश का जिला है। पहला ऑप्शन है आगर मालवा, बी है महू और सी ऑप्शन है पिपरिया और डी है बुधनी। तो इसका सही उत्तर है आगर मालवा। आगर मालवा जो है वो मध्य प्रदेश का जिला है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है कि राजकीय जनजातीय संग्रहालय कहाँ पे स्थित है? पहला ऑप्शन भोपाल, दूसरा इंदौर, तीसरा है जबलपुर और चौथा ऑप्शन है गुना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भोपाल। भोपाल की पुरानी विधानसभा, ध्यान से देखिए इस प्रश्न को, भोपाल की पुरानी विधानसभा निम्नलिखित में से किस नाम से प्रसिद्ध थी? तो Edward hall, Minto hall, Indira hall या गांधी हॉल। इसका सही उत्तर है मिंटो हॉल। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन मांडू में मौजूद है? आपको बताना है कि मांडू में निम्न में से क्या है? असरफी पैलेस, रूपमती पैलेस, जहाज पैलेस, उपरोक्त सभी। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। आपको असरफी पैलेस भी देखने को मिलेगा, रूपमती पैलेस भी और जहाज पैलेस भी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि अहिल्याबाई निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थी? पहला ऑप्शन है होलकर, दूसरा है भोपाल, तीसरा है सिंधिया और चौथा है त्रिपुरी। इसका सही उत्तर है होलकर।
नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का राज्य योजना आयोग, राज्य योजना आयोग का कार्यालय किस भवन में स्थित है? राजभवन, पुस्तकालय भवन, वल्लभ भवन और विंध्याचल भवन। इसका सही उत्तर है विंध्याचल भवन। तो मध्य प्रदेश का राज्य योजना आयोग का कार्यालय आपको विंध्याचल भवन में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शहर बौद्धों के, बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्धों के पवित्र शहर के रूप में प्रसिद्ध है? सांची, खजुराहो, विदिशा या सागर? इसका सही उत्तर है सांची। अगला प्रश्न ये है कि अमी कामनी, अमी कामनी ये इंदौर से किस खेल से जुड़ी है? आपको बताना है कि अमी कामनी किस खेल से जुड़ी हुई है। तो ऑप्शन है सॉफ्ट बॉल, बी है स्नूकर, सी है वुशु और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी स्नूकर। अगला, अगला प्रश्न, तवा नहर, तवा नहर निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? होशंगाबाद, भोपाल, गुना, दतिया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो तवा नहर जो है वो होशंगाबाद में स्थित है। मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी का नाम बताना है आपको। तो पहला ऑप्शन है मोर, अगला ऑप्शन है कबूतर, सी ऑप्शन है दूधराज और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। तो दूधराज का आप लोग साइंटिफिक नेम जो है बताइएगा कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में कितनी मान्यता प्राप्त अनुसूचित जनजातियां हैं? यहाँ पे प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश में कितनी मान्यता प्राप्त अनुसूचित जनजातियां हैं? शेड्यूल्ड ट्राइब्स की आपको संख्या बतानी है। तो 50 पहला ऑप्शन है, बी ऑप्शन है 46, सी है 43 और डी है 40। इसका सही उत्तर है 46, ऑप्शन नंबर बी। मध्य प्रदेश में रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पे है? पहला ऑप्शन है भोपाल, बी है इंदौर, सी है ग्वालियर और डी है सागर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, ग्वालियर में रूप सिंह स्टेडियम है। मौलाना आजाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पे स्थित है? मौलाना आजाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पे है? पहला ऑप्शन है इंदौर, बी है भोपाल, सी है सागर और डी है होशंगाबाद। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भोपाल में। आज की डेट में मध्य प्रदेश में कितने जिले हैं? ठीक, पहला ऑप्शन है 35, दूसरा है 50 जिले और सी ऑप्शन है 52 जिले और डी ऑप्शन है 49 जिले। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, 52 जिले। मध्य प्रदेश की किस नदी पर राम घाट स्थित है? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश की किस नदी पर राम घाट स्थित है। तो सिप्रा नदी, बी है नर्मदा नदी, सी है बेतवा नदी और डी है सोन नदी। इसका उत्तर है शिप्रा नदी, ए।
मध्य प्रदेश राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ पे स्थित है? बहुत ही आसान प्रश्न है ये, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय आपसे पूछा जा रहा है कहाँ पे स्थित है इसका हाई कोर्ट। पहला जबलपुर, दूसरा है इंदौर ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है भोपाल और डी ऑप्शन है सागर। इसका सही उत्तर है जबलपुर। मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? पहला ऑप्शन क्रिकेट, बी है कबड्डी, सी है हॉकी और डी है मलखम। इसका सही उत्तर है मलखम। अब आपको बताना है कि मध्य प्रदेश का जो राजकीय खेल मलखम्ब है यह किस वर्ष घोषित हुआ था। अगला प्रश्न, अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म कहाँ हुआ था? भोपाल में, ग्वालियर में, कि सागर में, कि उज्जैन में? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, ग्वालियर में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति मध्य प्रदेश से नहीं है? आपको बताना है कि कौन सी जनजाति जो है वो मध्य प्रदेश से नहीं है। तो ऑप्शन है जौनसारी, गोंड, कोरकू, भील। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जौनसारी। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश राज्य कृषि औद्योगिक विकास, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ठीक है, तो मध्य प्रदेश राज्य कृषि उद्योग विकास निगम की स्थापना वर्ष पूछा जा रहा है। तो पहला ऑप्शन है 2 अक्टूबर 1972, बी ऑप्शन है 21 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर, सी ऑप्शन है 26 जनवरी उन्नीस सौ छप्पन और डी ऑप्शन है 12 फरवरी उन्नीस सौ बासठ। इस प्रश्न का सही उत्तर है 21 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर, 1969 को मध्य प्रदेश राज्य कृषि उद्योग विकास निगम की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? 6 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी, 4 अगस्त 1970, 30 अप्रैल 1977 और 17 फरवरी 1980। इसका सही उत्तर है 30 अप्रैल 1977, 1977 को मध्य प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। अगला प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बेमेल है? ठीक है, पहला ऑप्शन है मेलसा विदिशा, दूसरा है दसपुर मंदसौर, सी है गोपाचल ग्वालियर और डी है महिष्मती मंडला। तो इसका सही उत्तर है महिष्मती मंडला, ये जो है बेमेल है, तो ऑप्शन नंबर डी सही है।
मध्य प्रदेश में हर बारहवें साल बारहवें साल कुंभ मेला कहाँ लगता है? ठीक है, बहुत ही आसान प्रश्न है। सांची, ओंकारेश्वर, चित्रकूट या उज्जैन? इसका सही उत्तर है उज्जैन। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की सीमा कितने प्रदेशों के साथ जुड़ी हुई है? पहला ऑप्शन है पांच, बी ऑप्शन है सिक्स, सी ऑप्शन है सेवन और डी ऑप्शन है नाइन। इसका सही उत्तर है पांच। पांच प्रदेशों के साथ मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी नदी यमुना में नहीं मिलती है? या ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि यमुना की सहायक नदी निम्न में से कौन नहीं है? तो पहला ऑप्शन है चंबल, बी है बेतवा, सी है सोन और डी है काली सिंध। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, सोन। अगला प्रश्न ये है आपके सामने कि कोरकू जनजाति, क्या कोरकू जनजाति मध्य प्रदेश में कहां कहां पाई जाती है? ये थोड़ा सा टफ प्रश्न है, ध्यान दीजिए। कोरकू जनजाति मध्य प्रदेश में कहां कहां पाई जाती है, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो पहला ऑप्शन है खंडवा, होशंगाबाद, बैतूल, छिंदवाड़ा। बी ऑप्शन है जबलपुर, सागर, रीवा, सीधी। सी ऑप्शन है सतना, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़। और डी ऑप्शन है शहडोल, रायसेन, मुरैना और मंडला। इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A, Khandwa, Hoshangabad, Betul और छिंदवाड़ा। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में भारत की जनसंख्या का प्रश्न ध्यान से देखिए, मध्य प्रदेश में भारत की जनसंख्या का कितने प्रतिशत निवास करती है? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है 4.82, बी ऑप्शन है 5.99, सी ऑप्शन 6.35 और डी ऑप्शन है 6.88। तो इसका सही उत्तर है 5.99। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए प्रसिद्ध है? आपको बताना है कि सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए प्रसिद्ध है। पहला ऑप्शन है सांप व रेंगने वाले प्राणियों हेतु, कृष्ण मृगों हेतु, पक्षियों हेतु, शेरों हेतु। इसका सही उत्तर है कृष्ण मृगों हेतु। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? मध्य प्रदेश में विधानसभा की कुल सीटों की संख्या बताना है। पहला ऑप्शन है 220, बी है 230, सी है 300 और डी ऑप्शन है 400। इसका सही उत्तर है 230। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में बाघ की गुफाएं, बाघ की गुफाएं किस स्थान के समीप हैं? रायसेन, विदिशा, धार और डी ऑप्शन है राजगढ़। तो बाघ की गुफाएं जो हैं वो धार डिस्ट्रिक्ट में, कौन से? धार जिला में। अगला प्रश्न, मालवा का पठार मध्य प्रदेश में कहाँ है? मालवा का पठार मध्य प्रदेश में कहाँ है? आपको जो है दिशा के आधार पे इसका उत्तर देना है। तो मध्य भाग में है कि दक्षिण पूर्वी भाग में है कि उत्तर पश्चिमी भाग में है कि पूर्वी उत्तरी भाग में? तो इसका सही उत्तर है दक्षिण पूर्वी भाग जो है वो मालवा का पठार है।
नेक्स्ट, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, क्या था? ठीक है, तो विद्युत उत्पादन करना, कृषि को सुदृढ़ बनाना, सिंचाई को बढ़ावा देना, उद्योग को बढ़ावा देना। ठीक है, तो पहला ऑप्शन जो प्रथम पंचवर्षीय योजना की अगर बात की जाए तो उसमें कृषि को सुदृढ़ बनाना पहला उद्देश्य था, या ये कहें प्रमुख उद्देश्य था। समाज सेवा हेतु दिया जाने वाला पुरस्कार निम्न में से कौन सा है? आपको बताना है कि समाज सेवा वाला पुरस्कार कौन सा है। श्री रविशंकर शुक्ल पुरस्कार, इंदिरा गांधी पुरस्कार, सरिता शर्मा पुरस्कार, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है इंदिरा गांधी पुरस्कार, जो कि समाज सेवा के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न ये है कि इत्रदार महल कहाँ स्थित है? अजयगढ़ किले में, ग्वालियर दुर्ग में, कालिंजर में, रायसेन दुर्ग में। तो इसका सही उत्तर है रायसेन दुर्ग में। फिर से देखिए इस प्रश्न को, इत्रदार महल, इत्रदार महल आपको मिलेगा रायसेन दुर्ग में। देश का सबसे बड़ा बायोगैस संयंत्र मध्य प्रदेश में कहाँ पे स्थित है? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है टिकारी जबलपुर के समीप, भदभदा भोपाल के समीप, मऊगंज रीवा के समीप और पंचानपुर खंडवा के समीप। तो इसका सही उत्तर है भदभदा भोपाल के समीप। अगला, मध्य प्रदेश में बुक बैंक योजना का मुख्य कार्य क्या है? ठीक है, या ये कहा जाए कि ये जो पहले ये जो प्रश्न है ये मुख्य कार्य नहीं बताना है, ये योजना और ये प्रश्न जो है इसको हम डिलीट मारते हैं। ठीक है, इसको कैंसिल कीजिए, ऑप्शन इसके गलत हैं। ठीक, आगे हम आते हैं। निम्नलिखित में से प्राचीन गुफाओं वाले पर्यटन का स्थान कौन सा नहीं है? ठीक है, तो मांडू, बाघ गुफाएं, उदयगिरी की गुफाएं और कंवरा गुफाएं। तो इसका सही उत्तर है मांडू। ठीक, तो प्राचीन गुफाएं वाले पर्यटन स्थान में मांडू की गुफाएं नहीं आती। ठीक है, बांधवगढ़ का किला कहाँ पे है? आपको बताना है कि बांधवगढ़ का किला कहाँ पे है। इटारसी भुसावल रेल मार्ग पे, कटनी बिलासपुर रेल मार्ग पे, झांसी मानिकपुर रेल मार्ग पे, बीना कोटा रेल मार्ग पे। तो इसका सही उत्तर है कटनी बिलासपुर रेल मार्ग पर। ओके, मध्य प्रदेश में नाट्यकला अकादमी, नाट्यकला अकादमी मध्य प्रदेश में कहाँ पे है? तो इंदौर पहला ऑप्शन, बी ऑप्शन है ग्वालियर, सी है भोपाल और डी ऑप्शन है उज्जैन। इसका सही उत्तर है उज्जैन। हिंदी काव्य में छायावाद के प्रवर्तक कवि कौन माने जाते हैं? मुकुटधर पांडे, त्रिभुवन पांडे, लोचन प्रसाद पांडे और दिनेश पांडे। इसका सही उत्तर है मुकुटधर पांडे।
उत्तर पूर्व रेलवे का वैगन वर्कशॉप कहाँ पे स्थित है? ठीक है, वैगन वर्कशॉप कहाँ पे स्थित है ये बताना है। कटनी, अगला ऑप्शन है भोपाल, सी ऑप्शन है जबलपुर और डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी स्थानों पर। इसका सही उत्तर है भोपाल। मालवा के पठार की नदियां निम्नलिखित में से कौन कौन सी हैं? तो कुंवारी नदी, महानदी, तवा, बेतवा, वेनगंगा, धसान, ये बी ऑप्शन है। केन, महानदी और सोन, सी ऑप्शन है। सिपरा, चंबल, काली सिंध, ये डी ऑप्शन है। ठीक, तो इसका सही उत्तर है option number D, Shipra, Chambal, Kali Sindh, ये मालवा के पठार की नदियां हैं। अगला प्रश्न ये है कि बारना नदी की नहरों में से किस जिले में सिंचाई की जाती है? ठीक है, तो ऑप्शन है सीहोर, रायसेन, दमोह, भोपाल। इसका सही उत्तर है रायसेन। अगला प्रश्न, बेतवा घाटी विकास योजना के अंतर्गत निकाली गई नहर का नाम क्या है? तो पहला ऑप्शन है लंगटपुर नहर, बी है हलाली नहर, सी है सिंगापुर नहर और डी ऑप्शन है पंचानपुर नहर। इसका सही उत्तर है हलाली नहर। क्या? हलाली नहर। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? ठीक, सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति मध्य प्रदेश की आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है गोंड, बी है भील, सी है सहरिया और डी है कोल। इस प्रश्न का सही उत्तर है भील। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के किस भाग से गुजरती है? ठीक है, कर्क रेखा मध्य प्रदेश के किस भाग से गुजरती है? तो मध्य भाग, पूर्वी भाग, पश्चिमी भाग, दक्षिणी भाग। इसका सही उत्तर है मध्य भाग। राष्ट्रीय रामलीला मेला मध्य प्रदेश के किस नगर में आयोजित किया जाता है? बालाघाट पहला ऑप्शन है, बी है भोपाल, सी है शिवपुरी और डी है राजगढ़। इसका सही उत्तर है भोपाल। अगला प्रश्न, भोपाल ट्रेजेडी नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? खुशवंत सिंह, डेविड बियर। अगला प्रश्न है, सॉरी, अगला ऑप्शन है एम अरुण सुब्रमण्यम और डी है एन के। इसका सही उत्तर है एम अरुण सुब्रमण्यम। कौन? एम अरुण सुब्रमण्यम। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश कितने संभागों में विभाजित है? पहला ऑप्शन है बारह, बी है तेरह, सी है चौदह और डी ऑप्शन है दस। इसका सही उत्तर है दस। जनसंख्या की दृष्टि से देश में मध्य प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश देश में छठे स्थान पे आता है जनसंख्या की दृष्टि से, ऑप्शन बी। मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? पहला ऑप्शन है नीम का वृक्ष, बी है बरगद का वृक्ष, सी है पीपल का वृक्ष और डी है नारियल का वृक्ष। इसका सही उत्तर है बरगद का वृक्ष।
मध्य प्रदेश का राजकीय पशु पूछा जा रहा है, क्या राजकीय पशु क्या है? तो सियार है कि गधा है कि हाथी है कि ब्रांडेरी बारह सिंगा है? तो इसका सही उत्तर है ब्रांडेरी बारह सिंगा। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का राजकीय दिवस कब मनाते हैं? एक नवंबर, एक दिसंबर, एक जून और दो जून। इसका सही उत्तर है एक नवंबर को। मध्य प्रदेश में लोकसभा, ध्यान दीजिए, मध्य प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या बतानी है। बीस, पच्चीस, उनतीस या तीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उनतीस। मध्य प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या बतानी है। राज्यसभा के कितने सदस्य हैं? पहला ऑप्शन है नौ, बी है ग्यारह, सी है बारह और डी है पंद्रह। इसका सही उत्तर है ग्यारह। मध्य प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? इसका उत्तर है दो सौ तीस। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की राजधानी, देखिए कितना शानदार प्रश्न है। मध्य प्रदेश की राजधानी इंदौर है कि भोपाल है कि जबलपुर है कि उज्जैन है? ठीक, कुछ ऐसे भी विद्यार्थी हैं जिनको मध्य प्रदेश की राजधानी भी नहीं पता, तो वो जान लें, बहुत ही उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है भोपाल। ठीक है, मध्य प्रदेश में जिला पंचायत की संख्या, ठीक, ये वेरी कर सकता है, इसको अपडेट कर लीजिएगा आप लोग, अभी पचास याद रखिए। आगे हम लोग बात करते हैं मध्य प्रदेश में विकास खंडों की संख्या कितनी है? दो सौ तीस, दो सौ पचास, तीन सौ तीन, तीन सौ तेरह। इसका सही उत्तर है तीन सौ तेरह। मध्य प्रदेश में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र इनमें से कौन था? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है आफ्ताब, बी ऑप्शन है सेवक और सी ऑप्शन है साप्ताहिक ग्वालियर अखबार और डी ऑप्शन है साप्ताहिक मालवा अखबार। इसका सही उत्तर है सी, साप्ताहिक ग्वालियर अखबार। यह मध्य प्रदेश से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र था। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रकाश चंद्र सेठी पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है श्री भगवंत राव मंडलोई, सी ऑप्शन है श्री पट्टाभी सीतारमैया और डी ऑप्शन है रविशंकर शुक्ल। इसका सही उत्तर है प्रकाश चंद्र सेठी, मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष। अब अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश योजना मंडल के पदेन अध्यक्ष कौन होता है? प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आपसे प्रश्न ये पूछा गया है कि मध्य प्रदेश योजना मंडल का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो ऑप्शन यहाँ पे है मुख्यमंत्री, बी ऑप्शन है योजना विभाग के सचिव, सी ऑप्शन है प्रसिद्ध अर्थशास्त्री कोई हो और डी ऑप्शन है योजना मंत्री। तो ध्यान से इस प्रश्न को देखिए, मध्य प्रदेश योजना मंडल का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो मुख्यमंत्री होता है, ठीक, मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर। तो ये आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे।
एमसीक्यू एमसीक्यू के फॉर्मेट में आपके सामने लाया गया। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। आगे हम इसी तरीके से वीडियो लाते रहेंगे, बस हमारे साथ आप बने रहिए। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।